हे एवरीवन, आज हम देखेंगे natrum mur medicine को Allen's keynote से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। natrum muriaticum NaCl या फिर कॉमन सॉल्ट जो होती है उससे बनाई गई ये मेडिसिन है मिनरल किंगडम की। तो चलिए देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है natrum mur के। तो ऐसे person for the anaemic and cachectic, ठीक है, ऐसे पर्सन जिनको खून की कमी है, एनीमिया है और जो कि बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं। Whether from the loss of vital fluid, या तो कोई वाइटल फ्लूइड्स के लॉस से, जैसे कि बहुत ज़्यादा प्रोफ्यूज मेंसेस हो रहे हैं, या फिर सेमिनल लॉसेस हो रहा है, या फिर मेंटल अफेक्शंस के कारण एनेमिक और कैचेक्टिक कंडीशन बनी है पेशेंट की, तो इस टाइप का कॉन्स्टिट्यूशन है तो वो natrum mur का हो सकता है। अभी बाकी कैरेक्टर्स हम देखते हैं मेंटल जनरल्स में। तो फॉर the bad effect, किसका किसका बैड इफेक्ट्स हो सकता है? एंगर का, अगर कोई ऑफेंस के बाद किसी पर्सन को एंगर आ रहा है, एक्सेस ऑफ एंगर के कारण अगर बॉडी में चेंजेस हो रहे हैं तो आप natrum mur दे सकते हैं। ग्रीफ है, कोई बहुत ज़्यादा बड़ा दुख है, अंदर ही अंदर दबा के रखा है। फ्राइट है, कोई ऐसी फ्राइटफुल कंडीशन है। वैक्सेशन है, ठीक है, बहुत ज़्यादा दुखी। मॉर्टिफिकेशन, या फिर कोई चीज़ है डिस्प्लेजर, वो अपने अंदर ही अंदर रखा है उसने, रिजर्व डिस्प्लेजर है। स्टेफी में भी हमको रिजर्व डिस्प्लेजर की कंडीशन देखने को मिलती है एलिमेंट्स में। अब देखते हैं natrum mur person में जो मेंटल में इरिटेबिलिटी हो सकती है वो किस कैरेक्टर की रहेगी। अगर बच्चा है तो बच्चे में चाइल्ड क्या करेगा, क्रॉस करेगा, जिद्दी रहेगा, ठीक है। अगर हम उससे बात करेंगे तो क्राइंग फ्रॉम स्लाइटेस्ट कॉज, अगर थोड़ा सा भी कॉज है उसमें रो देगा पर्सन, इस टाइप की इरिटेबिलिटी होगी। Get into the passion about trifle, छोटी छोटी बातों पे उसको गुस्सा आ जाता है। स्पेशली when consoled with, अगर उसको कंसोलेशन देंगे, अगर उसे सहानुभूति देंगे उसकी प्रॉब्लम्स में, तो उसको और ज़्यादा दिक्कत होगी, और ज़्यादा इरिटेबिलिटी कॉज होगी। एक टाइप का ऑकवर्डनेस, हैस्ट्री और drop the thing from the nervous weakness. Nervous weakness के कारण जो पर्सन रहता है थोड़ा ऑकवर्ड रहता है, हेजिटेशंस होती है उसके अंदर और फटाफट काम करता है, बट जो चीज़ें रहती हैं वो हाथ से गिर जाती है क्योंकि नर्वस वीकनेस हो रही है। एपिस और बोविस्टा में भी थिंग्स क्या होती है, अपने हाथों से गिर जाती हैं। Mark deposition dispositions to weep, ठीक है, जो पर्सन होता है, जो, जो भी कॉन्स्टिट्यूशन रहेगा पर्सन का, मेंटली उसको जल्दी से रोना आ जाता है, दुखी रहता है, वीपिंग मूड रहता है हमेशा रोने जैसा, विदाउट कॉज, कोई कॉज नहीं पता है। पल्सेटिला में भी हमको वीपिंग डिस्पोजिशंस देखने को मिलता है। अगर कंसोलेशंस करेंगे तो उसकी प्रॉब्लम्स है, जो फीमेल है उसकी ट्रबल्स को एग्रावेट करेगी, ठीक है।
ठीक है, यही अगर पल्सेटिला रहती है तो उसको कंसोलेशन एमुलेशंस देता है, उसको आराम मिलता है उसकी प्रॉब्लम्स में कि आए मुझे लोग बातें करें, अफेक्शन से उसको एमुलेशंस है। ड्रीम्स अगर देखें तो रोबर्स के ड्रीम्स देखने को मिलते हैं हाउस में, ऐसा लगता है कि घर में क्या है, रॉबर्स है, ठीक है, चोर घुस आया है और क्या करता है पर्सन, नींद खुलेगी और वॉक करेगा और किसी पे बिलीव नहीं करेगा जब तक कि वो उसको ढूंढ नहीं लेता है और सर्च नहीं कर लेता कि हाँ घर में रॉबर्स है कि नहीं है। ठीक है, बर्निंग टाइप की थर्स्ट रहती है। फिजिकल जनरल्स को डिस्कस करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा ग्रेट इमेसिएशन देखने को मिलता है, मतलब बहुत ज़्यादा दुबला पतला है, मतलब losing flesh while living well, खाना पीना तो बहुत अच्छा है फिर भी उसकी बॉडी का जो फ्लैश है वो क्या कर रहा है, लूज़ कर रहा है वो। तो एब्रोटेनम और आयोडम भी मैरास्मस की इमेसिएशंस की रेमेडीज़ हैं। थ्रोट की अगर बात करें, neck throat childrens emaciated rapidly during summer complain. Summer complain में जो बच्चा रहता है, ये जो पर्सन रहता है, उसकी थ्रोट और नेक में इमेसिएशन हमको देखने को मिलता है। सैनुकुला में भी हमको इमेसिएशन देखने को मिलता है समर में। अब देखते हैं great liability to take cold, ठीक है, ठंडी जो भी ठंडी एटमॉस्फेयर है या ठंडी चीज़ है, कोल्ड उसको बहुत जल्दी लग जाता है। यही सिम्टम हमको कैल्केरिया और काली कार्ब में भी देखने को मिलता है। क्रेविंग फॉर सॉल्ट, सॉल्ट की क्रेविंग होती है उसको कैल्केरिया और कॉस्टिकम में भी ये सिम्टम है। हम लोग पर्सन से पूछते हैं कि हम नमक ज़्यादा पसंद है, नमकीन चीज़ें ज़्यादा पसंद है, तो क्रेविंग ज़्यादा होती है natrum mur के पर्सन को और उसको ब्रेड खाने से एवर्जन रहेगा। For the bad effect of acid, या तो बहुत ज़्यादा एसिडिक फूड खा लिया उसके बैड इफेक्ट्स हो गए हैं, ब्रेड खा लिया उसके बैड इफेक्ट्स हो गए हैं, क्विनीन का अब्यूज़ हुआ है लास्ट पास्ट में, उसके एक्सेसिव यूज़ हो गया है सॉल्ट का, उसका भी अब्यूज़ हुआ है अगर सॉल्ट का, तो भी हम natrum mur सोच सकते हैं। कोटराइजेशन हुआ है all kind of with silver nitrate से, किसी एक्सटर्नल एप्लीकेशन देकर कोटराइज किया है तो भी हम natrum mur सोच सकते हो। अब बात करते हैं natrum mur के हेड सिम्टम की, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हेडेक होता है एनीमिक और स्कील गोइंग स्कूल गोइंग गर्ल्स, ठीक है, जो स्कूल गर्ल्स हैं उनमें एनीमिया हमको यूजुअली देखने को मिलता है, तो उनको हेडेक होता है। कैल्केरिया फोर्स में भी स्कूल गोइंग गर्ल्स में हेडेक है। सनराइज टू सनसेट, जैसे ही सुबह हुई तो रात तक उसका हेडेक बना रहेगा जब तक सनसेट रहता है। लेफ्ट साइडेड स्पेशली क्लेविकल क्लेवस में होता है, ठीक है। बस्टिंग टाइप का हेडेक होता है, रेड फेस देखने को मिलता है, नोजिया वॉमिटिंग भी हमको देखने को मिलेगी बिफोर हेडेक, ड्यूरिंग और आफ्टर मेंसेस भी हमको हेडेक देखने को मिलता है। एज थ्रो थाउजेंड्स, अब जो कैरेक्टर ऑफ पेन रहेगा ऐसा लगता है कि थाउजेंड्स ऑफ जो लिटिल हैमर्स है वो क्या हो रहा है, ब्रेन में कोई मार रहा है, हेड में कोई नॉक कर रहा है, ठीक है, फीवर के टाइम में, ठीक है। लेकिन पर्सपिरेशन से इसको एमुलेशन रहता है natrum mur को। हेडेक की अगर बात करते हैं तो बिगनिंग होता है ब्लाइंडनेस के साथ, ठीक है, जब भी हेडेक स्टार्ट होगा तो आंखों से दिखाई देना बंद हो जाएगा। यही सिम्टम हमको काली बाई और आयरिस में भी देखने को मिलता है।
With zigzag dazzling like light देखने को मिलती है आँखों में, ठीक है। Ushers in a throbbings and headache from the eye strain, ठीक है। तो जो शुरुआत होगी वो थ्रोबिंग से होगी और आई स्ट्रेन होगा। हेयर फॉल हमको देखने को मिलता है जब भी टच करते हैं, स्पेशली जो नर्सिंग वुमेन्स है उनमें हेयर फॉल देखने को मिलता है। ऑयल फेस के साथ ऑयली और शाइनी और ग्रीजी देखने को मिलेगा। प्लम्बम और थूजा में भी oily shiny greasy look of the face देखने को मिलता है। और जो हेयर फॉल है, हेयर को टच करने से ही हेयर फॉल देखने को मिलता है। स्पेशली जो नर्सिंग वुमेन्स है, सीपीएम में भी नर्सिंग वुमेन में कंप्लेंट्स देखने को मिलती है। आई सिम्टम की बात करते तो जो लेक्रिमेशन होता है, जो टीयर्स है, stream down the face whenever he cough, ठीक है। जब भी पेशेंट कफ करेगा तो आँखों से क्या होगा, टीयर स्ट्रीम डाउन होगा। यूफ्रेशिया में भी हमको ये सिम्टम्स देखने को मिलता है। माउथ की अगर बात करते हैं तो sensation of hair on a tongue, tongue में हेयर के सेंसेशन हमको एक और रेमेडी जो कि साइलेशिया है उसमें भी देखने को मिलता है। टंग की अगर बात करें तो मैप्ड टंग, मैप्ड टंग कैसी, जैसे कि रेड कलर के इंसुलर पेचेस देखने को मिलेंगे, गोल गोल रिंग वॉर्म जैसे एक साइड में, और arsenic, lachesis, merc, nitric acid और टेरेक्सिकम में भी रिंग वॉर्म हमको देखने को मिलते हैं टंग में। हैवी टंग देखने को मिलेगी, डिफिकल्ट स्पीच, और जो बच्चा रहेगा slow in learning to walk, बोलने में अगर कोई बच्चे को माइलस्टोन डिले है तो natrum म्यूर आप सोच सकते हो। जीआईटी की अगर बात करते हैं तो कॉन्स्टिपेशन देखने को मिलता है। तो सेंसेशन कैसा होता है कॉन्स्टिपेशन का अगर कैरेक्टर देखें तो कॉन्ट्रेक्शन इन एनस, एनस में ऐसा कटा कटा सा कॉन्ट्रेक्शन का सेंसेशन आएगा। टोन और ब्लीडिंग स्मार्टिंग आफ्टर, उसके बाद क्या होगा, टोन हो जाएगा वो एरिया, पेन होगा उसके बाद और ब्लीडिंग भी होगी, स्टूल ड्राई और हार्ड कैरेक्टर का रहेगा, डिफिकल्ट और क्रम्बलिंग करेगा, ठीक है, क्रम्बलिंग पेन होगा। अमोनियम कार्ब और मैग्नम म्यूर मैग्नीशियम म्यूरेटिकम में भी हमको क्रम्बलिंग पेन देखने को मिलता है। स्टीचेस ऑफ रेक्टम, रेक्टम में स्टिचिंग पेन होगा। नाइट्रिक एसिड में भी हमको स्टीचेस देखने को मिलते हैं। और इनवॉलेंट्री, ठीक है, involuntary knows not whether flatus और फीसस एस्केप, उसको पता ही नहीं इनवॉलेंट्री स्टूल पास हो रहा है या फिर फाट या फीकस पास हो रहा है, उसको फ्लेटस पास हो रहा है, उसको सेंसेशंस नहीं आते हैं। Aloe, iodum, muriatic acid, oleander और पोडियम पोडोफाइलम में भी ये सिम्टम है कि इनवॉलेंट्री स्टूल पास आउट होता है। अब आ जाते हैं यूरिनरी सिम्टम्स पे, तो जो natrum म्यूर है उसमें इनवॉलेंट्री यूरिन भी देखने को मिलती है जब वॉकिंग करेगा, कफिंग करेगा, लाफिंग करेगा। तो यही सिम्टम हमको कॉस्टिकम, पर्ल्स और स्क्विला में भी देखने को मिलता है। Has to wait a long while for urination to pass, ठीक है, ज़्यादा टाइम लगता है यूरिन पास आउट करने में। ऐसा लगता है कि अगर अदर प्रेजेंट है तो यूरिन पास आउट नहीं कर पाएगा वो। हेपार और म्यूरेटिक एसिड में भी ये सिम्टम है। कटिंग इन यूरिथ्रा आफ्टर, ठीक है, अब यूरिनेशन के बाद कटिंग पेन देखने को मिलता है यूरिथ्रा रीजन में, सासापायरिला में भी ये सिम्टम है। अगर मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखें तो जो सिमाइनल इमिशंस है ये सून आफ्टर क्वेश्चन, क्वेश्चन किया उसके बाद एकदम जल्दी से उसको सेमिनल इमिशंस हो जाता है।
विथ इंक्रीज डिज़ायर, लेकिन डिज़ायर तो अभी भी है। वीकनेस ऑफ ऑर्गन्स देखने को मिलते हैं, रिटार्टेड इमिशंस ड्यूरिंग एम्बरस के टाइम में या इम्पोर्टेंसी देखने को मिल सकती है स्पाइनल इरिटेशंस के कारण, और पैरालिसिस आफ्टर सेक्सुअल एक्सेसेस के कारण पैरालिसिस भी और स्पाइनल कंप्लेंट्स हो रही है, तो आप एक natrum mur सोच सकते हो मेल में। फीमेल में देखें तो हमको pressing, pushing toward the genitalia every morning, bearing down sensation है इसको, must to sit down to prevent prolapse, इसलिए वो क्या करती है, सिट डाउन करेंगे प्रोलैप्स को प्रिवेंट करने के लिए। लीलियम टी और म्यूरेक्स और सीपिया में भी हमको बियरिंग डाउन देखने को, प्रोलैप्स ऑफ यूट्रस वाली कंडीशन देखने को मिलती है। अब हम देखेंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम को, तो है फीवर देखने को मिलता है हमको, एलर्जिक फीवर, ठीक है। Squirming sensation of the nostril, nostril में कैसे सेंसेशन आ रहे हैं, स्क्वायर में मतलब फड़फड़ाने वाला सेंसेशन नोस्ट्रिल्स में देखने को मिलता है। एज ऑफ अ स्मॉल वॉर्म, ऐसा लगता है कि छोटे छोटे से वॉर्म्स है नाक में। Brought on by exposure to hot sun या फिर इंटेंस समर हीट के कारण उसको नाक में ऐसे सेंसेशंस आते हैं। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम की अगर बात करें तो फ्लटरिंग ऑफ हार्ट, हार्ट में फ्लटरिंग सेंसेशन है। वीकनेस देखने को मिलती, फैंट फीलिंग देखने को मिलती कि जो कि एग्रावेटेड हो जाती है लाइंग डाउन से, लेकेसिस में भी ये सिम्टम देखने को मिलता है। हार्ट जो होंगे, हार्ट का जो पल्सेशन है वो सेक कर देते हैं पूरी बॉडी को, ये स्पाइजेलिया में भी सिम्टम है। एक्सट्रीमिटीज़ की अगर बात करें तो पेनफुल कॉन्ट्रेक्शंस देखने को मिलते हैं, जो हैमस्ट्रिंग मसल होती है, जो थाई की मसल है, वहाँ पे पेनफुल कॉन्ट्रेक्शंस देखने को मिलते हैं। अमोनियम म्यूर कॉस्टिकम और गुआइकम में भी हमको ये सिम्टम देखने को मिल सकता है, painful contraction of the hamstring muscles. अब बात करते हैं natrum mur के फीवर के बारे में, तो फीवर में फ्लीवर ब्लिस्टर्स देखने को मिलते हैं, पर्ल की तरह, मोती की तरह देखने को मिलेंगे लिप पे। अगर लिप्स की बात करें तो ड्राई और सोर क्रैक्ड भी मिल सकते हैं और अल्सरेटेड भी मिल सकते हैं। नाइट्रिक एसिड में भी ये सिम्टम है, अल्सरेशन क्रैक्ड वाला, ठीक है। अगर बात करते हैं इंटरमिटेंट फीवर देखने को मिलता है। इंटरमिटेंट मतलब शॉर्ट टाइम के लिए रुक जाता है एंड then अगर अगेन आ जाता है, तो ऐसे ही पैरोक्सिम हमको 10 या 11 बजे ए एम पे देखने को मिलेंगे। ओल्ड या क्रोनिक जो फीवर रहता है उसमें भी दे सकते हैं। Badly treat, badly treated cases है, specially after the suppression of quinine, अगर किसी को क्विनिन सप्रेशन के बाद क्रोनिक फीवर है, हेडेक है विद अनकॉन्शियसनेस के टाइम चिल्ड स्टेज में, और हीट में हमको स्वेट देखने को मिलता है जो कि पेन को रिलीफ कर देता है। स्किन की अगर बात करते हैं तो हैंगनेल्स की कंडीशन देखने को मिलती है नाखूनों के आसपास, तो स्किन अराउंड द नेल्स कैसी ड्राई और क्रैक देखने को मिलती है। ग्राफाइटिस और पेट्रोलियम में भी क्रैक नेल्स देखने को मिलते हैं। हर्पीज की कंडीशन देखने को मिलती है एनस के अराउंड, ठीक है, on the border of hairs में, हेयर लाइन में जब हमको इरप्शंस या हर्पीज देखने को मिलता है, नेप ऑफ नेक में, इन अ बैंड ऑफ नीज में अगर देखने को मिलता है हर्पीज पे या इरप्शंस, तो हमको हेपार और ग्राफाइटिस हम लोग सोच सकते हैं।
अब बात करते हैं फीवर की, तो फीवर में हमको वॉर्ड्स देखने को मिलते हैं पाम्स में, जो हाथों के जो पाम्स है वहाँ पे वॉर्ड्स देखने को मिल सकते हैं। अगर सोर टू टच है तो नाइट्रिक एसिड रहे, सॉरी natrum कार्ब रहेगा। एक्जिमा की अगर कंडीशन देखें तो रो रेड कलर का एक्जिमा देखने को मिलता है, इन्फ्लामेशन वाला, स्पेशली द एजेस, जो हेयर के एजेस है वहाँ पे, जो कि एग्रावेशन होता है from eating a too much salt या फिर शी शोर में या फिर ओशन वॉयज में। अर्टिकेरिया हमको एक्यूट और क्रोनिक टाइप दोनों कैरेक्टर का मिल सकता है। पूरी बॉडी में हमको अर्टिकेरिया देखने को मिल सकता है, specially after the violent exercise के बाद अगर किसी को अर्टिकेरिया डेवलप होता है तो natrum mur हम लोग सोच सकते हैं। एपिस, कैल्केरिया, हेपार, सैनिकोला और अर्टिका यूरेंस में भी हमको एक्सरसाइज के कारण अर्टिकेरिया देखने को मिलते हैं। ये सारी अर्टिकेरिया की मेडिसिन हैं। मॉडलिटीज़ की अगर बात करें तो एग्रावेशन देखने को मिलता है ten to eleven A M पे, सी शोर पे, सी एयर से, हीट ऑफ सन से और स्टोव से। मेंटल एक्सर्शन से एग्रावेशन देखने को मिलता है, टॉकिंग से, राइटिंग, रीडिंग और लाइंग डाउन से। एम्लूरेशन अगर देखें तो हमको ओपन एयर में देखने को मिलता है, एपिस और पल्सेटिला में भी ओपन एयर में है हमको एम्लूरेशन देखने को मिलता है। कोल्ड बाथिंग से लेकिन गोइंग विदाउट रेगुलर मील से उसको अच्छा लगता है। लाइंग ऑन राइट साइड, अगर पेनफुल साइड से अगर किसी को एम्लूरेशन है तो ब्रायोनिया, इग्निशिया और पल्सेटिया, और एग्रावेशन है तो natrum mur. अब डिस्कस करते हैं natrum mur के रिलेशंस को। तो ये कॉम्प्लीमेंट्री है एपिस की, ठीक से, ठीक है, हम इसको दे सकते हैं before and after natrum mur. Natrum mur is the chronic of Ignatia which is the vegetable analogue. Natrum mur क्या है, इग्निशिया की क्रोनिक भी है और वेजिटेबल एनालॉग भी है। ये फॉलो करती है सीपिया और थूजा को। Can't often be repeated in a chronic cases without a intermittent called for by the symptom. ठीक है, कभी हमको क्रोनिक केसेस में natrum mur को रिपीट नहीं करना है जब तक कि उसकी इंटरकरेंट हमको सिम्टम्स कॉल ना करे। Should never be given during fever paroxysm. Fever का जब पैरोक्सिम आया है तब हमको नहीं देना है। If the vertigo and headache be very persistence और prostrations be prolong after natrum mur, nux क्या कर सकता है, रिलीव कर सकता है इस कंडीशन को। तो ये थी natrum mur medicine Allen's की नोट से। आई होप आपके लिए लेक्चर हेल्पफुल है। Thank you for watching.